वीडियो के लास पार्ट में आपने देखा कि हितानशी गोरा होने के लिए उसकी मम्मी की कोई क्रीम अपने चेहरे पर लगाती है और फिर रश्मी उससे बहुत ज़्यादा डाटती है हितानशी बहार खेलते वक्त भी रश्मी की कहीं पर बेज़ ज़ती करवाती है और आखिरकार रश्मी गुस्ते में सिर्फ तुरुष्टी के लिए कपड़े लाती है हितानशी के लिए नहीं अब आगे हितानशी अरे नानी आपका भाय खबरदार चुप जी नानी बोला तो मैं तेरी कोई नानी बानी नहीं हूँ नानी नानी आपका आगए रहा बेटा अब कैसे हो मैं अच्छे हो नानी ए लटी तु या प्रेटी को बैट गए चलोट जा ये सामाल लेट अंदर मेरा अरे नानी आप दीदी को किस सामाल लुठने को मुठ रहा है मेरी तरह वो भी छोटी है ना और नानी आप मेरी तरह दीदी की पी तो हानी हो ना ए तु चुपकर ये सिर्फ तेरी नानी है समझी तू इसकी नहीं है चलो दीदी मैं आपको सामाल लुठने में बगद कर देती हूँ देखा ममी इन दोनों का ऐसा ही है अब आप ही कुछ किजिए मैं तो फरिशान हो गई हूँ अरे रस्मी तू फिकर मत कर अब मैं आगई हूँ ना आगे आगे देख होता है क्या उसी तांसी को तो मैं घर से निकाल के रहूँगी येलो दुरुष्टी बेटा मैं तुमारे लिए नए कपड़े लाई हूँ वा, ये तो कितने अच्छे थेंक्यू नानी नानी अप मेरी लिए नए कपड़े नहीं लाए ते लड़की मैं तेरे लिए कपड़े क्यो लाऊ क्या लगती है तु मेरी और सुल मैं तेरी नानी बानी नहीं हूँ सटल देखिये तुने अपनी ताली कलूटी गईगी अरे नानी अब दीदी को ऐसा क्यों बोल रहे हैं दीदी आपकी कोई ना सई लेकिन मेरी बेहन है तू चुप कर दुरुष्टी तुझे खुछ पता नहीं चलता है और बन कर इसी तरता ही करना अरे नानी अब दुरुष्टी को मट डाटे उसमें दुरुष्टी की कोई गलती नहीं या मुझे तुस्ते कोई बात नहीं करनी है खबरदार अगर आगे से तु दुरुष्टी के साथ खेलती हुई दिखी तो चल दुरुष्टी तु मेरे साथ चल नहीं दुरुष्टी मुझे छोड़ के मच जाओ छोड़ उसका हाथ एक ठपड मार हुगी चल दुरुष्टी मम्मी आपने कुछ सोचा आज कुछ करने वाले हो उस कलुपनी को बाहर निकालने के लिए अरे तु देखती जा में क्या करती मुझे तुरुष्टी यहां तु आना चला क्या हुआ नानी तुरुष्टी तुम जली से तयार हो जाओ तू मैं और तुमारी मम्मी गुमने चाने वाले हैं नानी कितानसी दीडी को भी साथ में लेकर चलोना बहुत मज़ाएगा कोई जुरत नहीं है इतानसी को साथ में लेके चलने की समझी लेकिन क्यों मम्मी इतानसी दीडी घर पे अकली क्या करेगी पेटा तुम फिकर मत करो जाओ तुम जली से दयार हो जाओ हम इतानसी को भी साथ ले जाएगी ए लड़की का जा रही है आ नानी छोड़िये मुझे दर दो रहा है तू चुप कर और हाँ हम जब तर भूंके नहीं आते हैं तर कई साथ सपाई करके रहना और सुन ये बात तुरुष्टी और तेरे पापा को बताई तो मुझसे बुरा कोई ली होगा और हाँ हमारे साथ आने से मना कर देना है चलो दीडी आप अब भी तो त्रिया दे हुए अरे तुरुष्टी तुम अकेली चली जाओ मेरी पेट में बहुत दर दो रहा है चलो ना दीडी मुझे आ के बिना नहीं जाना अरे तुरुष्टी मैं में तुझे एक बार कहा ना तो अकेली चली जाओ अरे तुरुष्टी पेटा उसके पेट में दर दो रहा है तुम चलो ठीके अरे तुम ऐसे कैसे पेटी हो सब काम हो गया घर का क्या ना ना नी जी सब काम हो गया क्या सब काम हो गया ? मैं बाहर से आयू बहुत थककी हूई हूँ मेरे पैट दभाओ अरे नानी जी m मे फोडी एवेदी पिटो जाओ मैं बहुत थक गई हो क्या ठक गई हो ? या काम की आ तुमने ? पाऊ न्पा मेरे ए लड़की, जितना नानी ने बोला ना उत्ता करवना एक लगाऊंगी, नानी से तादर जबान लगाई तो, समझी? अरे ममी, डीडी ठब तो ही होगी, में पेर दबा देती हूँ तुझी किसी ने बोला? चल अंदर जा चुपचप से ए लड़की, सुरा नी तुमारी ममी ने क्या कहा? चुपचाप मेरे पाव दबाँ अरे सासुमा, आप कब है? बस एक गंटे पहले ही आई क्या बात है इतांचे? नानी जी की बड़ी सेवा हो रही है अरे बेटा, बस भी करो, बहुत पैर दबा लिए तुशार, बड़ी प्यारी बेटी है, देखो ला, मैं तब से बता रही है उसे, कि जाओ तु तुष्टी के साथ खेलो, लेकिन वो मेरे पैरी दबा रही है अरे वा, मुआरी बच्ची कितनी प्यारी है, मैंने बुला था ना, नानी जी के बहुत सेवा करेगी अरे हाँ तुशार, मैं भी उसे कब से मना ही कर रही हूँ, लेकिन वो मानी नहीं रही है बस बेटा, अब कितना करोगी, क्या अंदर जाके खेलो ठीके पापा अरे रश्मी, इतना कुछ कर लिया, देखो न, लेकिन ये इतना सी का क्या करे, कुछ समझ में ही नहीं आ रहा अरे ममी, एक बात बताओ आपको, पिछली बारे न, वो मेरे सारी फेस क्रीम लगा के गई थी अरे रश्मी, आज इसको इतनी सारी तकलीप दे दी, तो भी उसे कोई फरक ही नहीं पड़ रहा हाँ ममी, इतना कुछ कर लिया, लेकिन ये लड़की घर छोडने का दाम ही नहीं ले रही ममी, मेरे पस एक आइडिया है अच्छा, क्या अरे ये तो बहुती बढ़ी आइडिया है, ग्रूप उसे आने दे ममी, ममी, वो आ गई, चली शुरू जाएगे देखो रस्मी, मैं गाव से पावडर लाइग, ये बहुती अच्छा पावडर है ये पावडर लगाने से जितने भी काले लोग मेरा, वो बड़े बचाते रहे अरे ममी, दिवी बढ़ी है, वो सोलेगी, उसको मत भीजीगा अरे नहीं है ममी, मैं इसको संभाल के रग देती, ठीके? ने तो वो लितांशी देलेगी ये लड़की, ये तुने क्या क्या क्या? अरे रस्मी, यहा तो आना, देखें इतांशीने क्या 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 हुआ ममी, क्या हुआ? क्या हुआ? अरे दवाजी, देखें न, यह मेरे दवाई का पावडर था, जो मैं गाव से लाई थी और इसने अपने पूरे भूग पे लगा दिया, अब मैं कहां से लाँगी ये दवाई का पावडर? बहुत आप साइड लेते न इसकी, अब मोल ये कुछ इसको बेटी, ये पावडर दवाई का तुमने क्यों लगाया? बहुत बापा, मैंने मुम्मी की और नाने की बाट चुक, खबदार अगल मम्मी और नाने का नाम लिया तो, समझी? चलो कोई बात में जाने दो, भूमजी दीजिए, कोई बात में साथ समा, मैं कहीं देखता हूँ मेडिकल में दुरू मिल गयाएगा देख लिया अपनी बेटी की कर्टुते, अज मेरी मम्मे के साथ ऐसा क्या, कर किसी वहां के साथ ऐसा करेगी? कोई बात में के समझा चाहूँ, चलो कोई ले जाएगे इस बेओ को फलंकी को, मम्मी अच्छा बने चाखाया, तो शाह के नजर में नुचा गिरागिया, हाँ बेचा, अब देखो आगे-आगे बोता है क्या